डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो बच्चों, बादशाह अकबर के नवरत्नों में से बीरबल एक थे जो सबसे बुद्धिमान थे। दरबार में ऐसे कई दरबारी थे जो बीरबल से जलते रहते थे और उसे नीचा दिखाने का कोई ना कोई षड्यंत्र रचते रहते थे। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये क्लास 5 का हिंदी बुक है, चैप्टर 14 है और इस चैप्टर का नाम है अग्नि और पवन। और ये चैप्टर जो है एक प्ले के रूप में दिया हुआ है, एक नाटक के रूप में दिया हुआ है, जिसमें यहाँ पे पात्र दिया हुआ है, बादशाह अकबर है, बीरबल है और दो दरबारी है। यहाँ पे चार लोग हैं और पहला ये दृश्य है यहाँ पे अकबर के दरबार का दृश्य। अकबर, अकबर का दरबार है, यहाँ पे बादशाह अकबर बैठे हैं। उनके समक्ष उनके दो दरबारी उनकी चापलूसी करते हुए कहते हैं। उनके दो दरबारी उनके पास आते हैं और क्या कह रहे हैं। पहला दरबारी है, हुजूर आप हमें जो भी कार्य सौंपेंगे हम उसे तुरंत कर देंगे। यहाँ पे चापलूसी करते हुए बोल रहे हैं। तो दूसरा दरबारी बोल रहा है, मैं भी जहाँ पना कि मैं भी कर दूंगा, आप जैसा कार्य देंगे मैं तुरंत ही उसको पूरा कर दूंगा। अकबर ने ताड़ लिया कि दोनों दरबारी उनकी चापलूसी कर रहे हैं। उन्होंने उन दोनों को सबक सिखाने का निश्चय किया। तो वे समझ गए कि वे जो है बीरबल की तरह ही अपनी वो बुद्धिमानी का परिचय देना चाहते हैं। तो बादशाह जो है उनको सबक सिखाने का निश्चय कर लिए कि इन लोगों को किसी समस्या में डाला जाए। तो अकबर जो है क्या बोल रहे हैं, वैसे तो मैं किसी को अनावश्यक कोई काम नहीं सौंपता हूँ, लेकिन तुम दोनों के निवेदन को देखते हुए मैं तुम दोनों को एक एक काम सौंपता हूँ। तो बादशाह बोल रहे हैं कि बिना का-, कारणवश जो है मैं किसी को काम नहीं देता, लेकिन अगर तुम लोग इतना रिक्वेस्ट कर रहे हो तो तुम लोग को एक एक काम दे देते हैं। दोनों दरबारी एक साथ, बस हुक्म कीजिए जहाँ अपना कि बस जो है आप आज्ञा दीजिए और आपका काम समझिए पूरा हो जाएगा। तो इस तरह से दरबारी बोल रहे हैं। अब अकबर क्या बोल रहे हैं, तुम दोनों में से एक अग्नि अर्थात आग को कागज़ में बांध कर लाओ और दूसरा पवन अर्थात हवा को कागज़ में भर कर लाओ। अब इस तरह की एक जो है मीनिंगफुल काम उन लोगों को दे दिया जा रहा है जो आसानी से करना संभव नहीं है। तो ऐसा बोल के वे उन लोगों को भेजते हैं कि कागज़ को मतलब आग को कागज़ में बांध कर लाना है एक को, और दूसरे को हवा को कागज़ में भर कर लाना है। बादशाह की बात सुनकर दोनों मायूस हो गए। अब दोनों ही जो है उदास हो गए कि ऐसा काम मिल गया जो करना आसान नहीं है। उन्हें लगने लगा कि उन्होंने जानबूझकर मुसीबत मोल ले ली। अब वे फंस गए। वे दोनों कई दिनों तक सोचते रहे, बहुत दिमाग दौड़ाया, बहुत कुछ पढ़ा, पर इस समस्या का कोई हल नहीं समझ में आया। अंत में हताश होकर वे दोनों बीरबल के पास जाकर उनके चरणों में गिर अपनी समस्या बताई। तो वे लोग जानते थे कि इस तरह का समस्याओं को सुलझाने के लिए बीरबल ही सबसे उपयुक्त हैं। और अंततः जो है उन लोग कई दिनों तक अपना दिमाग लगाने के बाद जब थक हार गए तो फिर बीरबल के पास दौड़े और उनके चरणों में गिर पड़े कि हमारे साथ ये समस्या हो गया है, आप इसका सोल्यूशन कर दो।
और दोनों दरबारी वहाँ पहुँच के बीरबल के पास बोल रहे हैं कि हम आपकी शरण में आए हैं, हमारी इज्जत अब आपके हाथ में है। अब जिससे उन लोगों ने पंगा लिया उसी के पास पहुँच गए। अपनी बुद्धिमानी का परिचय देना चाहते थे लेकिन ऐसा कुछ भी ना कर सके। अब बीरबल क्या बोल रहे हैं, दोनों को एक एक डिब्बा सौंपते हुए, तुम दोनों इन डिब्बों, इन दोनों डिब्बों को बादशाह को देकर कहना कि आपने जो काम हमें सौंपा था उसे हमने कर दिया है। अब वे उसका सोल्यूशन जो है उस डिब्बे के अंदर बंद था, तो वो डिब्बे को उन दोनों को दे दिए और बोल दिए कि आपने जो काम दिया था वो पूरा हो गया और डिब्बा को जो है बादशाह को दे देना है। अब दूसरा दृश्य चलता है, पहला सीन यहाँ पे समाप्त हो जाता है। दूसरा सीन यहाँ पे बादशाह अकबर का दरबार। अब दरबार में है, दोनों दरबारी अपने अपने डिब्बे को लेकर बादशाह के पास पहुँचते हैं। पहला दरबारी बोल रहा है सलाम आलमपनाह, दूसरा दरबारी आदाब जहाँपनाह। वे अपने तरीके से प्रणाम कर रहे हैं, सलाम कर रहे हैं। अकबर भी उसका जवाब देता है सलाम आदाब। उसके बाद दोनों दरबारी एक साथ क्या बोल रहे हैं, हुजूर हम दोनों ने आपके सौंपे कार्य को पूरा कर लिया है। उनके आगे अपने अपने डिब्बे को रखता है। बादशाह डिब्बे को एक एक कर खोलते हैं। पहले डिब्बे में कागज़ की एक लालटेन, मोमबत्ती और दिया सलाई निकाला निकला तथा दूसरे डिब्बे में कागज़ का एक पंखा निकला। उन डिब्बों के बारे में बादशाह ने उनसे पूछा। तो बादशाह जब इतने सारे चीज़ों को देखा है कि डिब्बे में लालटेन, मोमबत्ती और दिया सलाई है और दूसरे में एक पंखा रखा हुआ है, तो उस डिब्बे के बारे में वे पूछने लगे। तो क्या पूछ रहे हैं अकबर पहले दरबारी से, आपने अपने डिब्बे में कागज़ की लालटेन, मोमबत्ती तथा दिया सलाई रखा है, ऐसा क्यों? क्या आपने इन चीज़ों को क्यों रखा है? तो दरबारी जवाब दे रहा है, हुजूर मैंने आपकी आज्ञा अनुसार कागज़ में आग बांध कर लाया हूँ। क्या आप बोले थे कि आग को जो है कागज़ में बांध कर लाना है, तो आप जैसा बोले थे वैसा ही मैं कागज़ में बांध कर लाया हूँ। दूसरा दरबारी बोल रहे हैं, और मैंने कागज़ में हवा को बांधा है, इसलिए मैंने डिब्बे में कागज़ का पंखा रखा है। और दूसरे दरबारी ने कहा कि जिस प्रकार आपने कहा था कि कागज़ में हवा भर कर लाना है, तो इसीलिए मैंने डब्बे में कागज़ का पंखा रखा है, कागज़ का पंखा लाया है। बादशाह को यह समझते देर नहीं लगी कि ज़रूर यह बीरबल का ही काम है। उसे पता था कि इस तरह के मुश्किल भरे सवाल को सुलझाना सिर्फ बीरबल का काम है, वही सुलझा सकते हैं, कोई आम दरबारी इसे नहीं कर सकता। उन्होंने दोनों दरबारियों से पूछा। अकबर बोल रहे हैं, तुम्हें यह उपाय किसने बताया? सच सच बताना वरना कड़ी सजा मिलेगी। जब इस तरह की बात उन लोगों को बोला बादशाह अकबर ने, तो दोनों दरबारी डर गए। दोनों दरबारी डर से कांपते हुए बोल रहे हैं, हुजूर बीरबल ने हमें यह उपाय बताया। तो उन लोगों ने सच्चाई बतला दिया कि बीरबल ने ही यह उपाय बतलाया। अकबर डांट कर दोनों दरबारियों को विदा करते हैं तथा भविष्य में चापलूसी की जगह कड़ी मेहनत करने की सलाह देते हैं। अकबर को जब यह पता चल जाता है कि इन लोगों ने बीरबल से मदद लिया है, तो फिर वे उन लोगों को डांटते हैं और दरबार से बाहर निकाल देते हैं और यह भी सलाह देते हैं कि भविष्य में चापलूसी की जगह कड़ी मेहनत करना है, कड़ी मेहनत करें बल्कि चापलूसी न करें। दोनों दरबारी सर झुकाए दरबार से बाहर चले जाते हैं। तो जिस प्रकार से बुद्धिमानी का परिचय वो देना चाहते थे वैसा कुछ भी न कर सके और उनकी बेइज्जती भी हुई। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर वन में पढ़ें और समझें, यहाँ पे हिंदी का शब्दार्थ दिया हुआ है, इसको पढ़कर आप एक दो बार पढ़ लेंगे तो यहाँ ज़्यादा तो है नहीं, आप लोगों को ऐसे ही याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, सही विकल्प के सामने सही का निशान लगाएं। दरबारियों को किसने सलाह दी? तो यहाँ पे हो जाएगा बीरबल ने, बीरबल ने सलाह दी थी। अकबर कौन सा कार्य पसंद नहीं करता था? चापलूसी, चापलूसी उन्हें पसंद नहीं थी। और ग नंबर में पहले डिब्बे में से कौन सी चीज़ निकली? कागज़ की लालटेन, मोमबत्ती, दिया सलाई, तो सभी निकला था, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा यहाँ पे। और क्वेश्चन नंबर थ्री में इस क्वेश्चन का, इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर फोर्टीन का question answer. Question number two, सही विकल्प के सामने सही का निशान लगाएं, तो यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री, सोचें और बताएं, जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन आंसर है। दरबारियों की बात से अकबर क्या समझा? दरबारियों की बात से अकबर समझ गए कि दोनों उनकी चापलूसी कर रहे हैं। अकबर ने पहले दरबारी को कौन सा काम सौंपा? अकबर ने पहले दरबारी को आग को कागज में बांधकर लाने का काम सौंपा। उन्होंने दूसरे दरबारी को क्या काम सौंपा? उन्होंने दूसरे दरबारी को हवा को कागज में भरकर लाने का काम सौंपा। दरबारी चिंतित होकर किसके पास गए? दरबारी चिंतित होकर बीरबल के पास गए। बीरबल ने दोनों दरबारियों को क्या सलाह दी? बीरबल ने दोनों दरबारियों को चालाकी से काम पूरी करने की सलाह दी। अकबर ने अंत में दरबारियों को क्या सलाह दी? अकबर ने अंत में दरबारियों को चापलूसी छोड़कर कड़ी मेहनत करने की सलाह दी। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को किसी तरह का भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।